रामनगर वन प्रभाग के सीतावनी परेटान जून में एक बाग का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जिसमें बाग जिपसी में पैठे परेटकों की और हमलावर तेवर अपनाते हुए दिखाई दे रहा है वीडियो से आ रही आवाजों से लग रहा है कि बाग को परेशान किया जा रहा है जिसके बाद बाग ने आकरामाक रुख अपनाया वीडियो वारल होने के बाद वन विभाग ने इस मामले की जाँच की और जाँच के पाद घटना के जिम्यदार जिपसी चाला काफताब आलम को गरफतार किया गया आलम पर सफारी करने के दौरान वन यमो का उलंगन करने कारूप है बहरहाल वन विभाग आगी की कारवाई में जुट गया है साथी सितावनी सोन में परेटन की गतिविधी को रोक दिया गया है कल 26 अप्रेल को एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ था जिसमें यहां देखा जा रहा था कि एक बाग जो है रोट साइड पर किसी जिपसी की और आकरामक्ता से आया और उस वीडियो में यह भी देखा गया कि जो वाहन चालक है उस बाग की तरफ वो उसने उसको टीज करने का प्रयास किया उस पर चिलाया है और जिसके कारण वो बाग वहाँ पर एग्रेसिव हो करके जिपसी की और आ रहा था तो इस घटना की सूचना मिलने पर जब हमने चान बीन की तो मालूम चला कि यह राम नगर वन प्रभाग की सीता वनी परेटन जोन के अंदर का वीडियो है और इसलिए वाहन चालक के खिलाफ हमने वनेजीव संरक्षान अधिनियम की सुसंगत धराओं में केस दर्च किया ह और आज उसे गिरफदार किया गया और गिरफदार कर उसे नियायले में पेश किया गया राम नगर में और जिसके बाद उसे नियाये खिरासत में भीजा जा चुका है